मीन राशिफल 2024 आपके जीवन की महत्वपूर्ण समस्याओं को सुझाने का एक माध्यम बन सकता है क्योंकि यह विशेष रूप से आपके लिए ही तैयार किया गया है। ये राशिफल 2024 वैदिक ज्योतिष पर आधारित है, जिसमें वर्ष 2024 के दौरान विभिन्न ग्रहों की चाल और ग्रहों के होने वाले गोचर को ध्यान में रखते हुए और उसका मीन राशि के जातकों के जीवन के विभिन्न क्षेत्रों में किस तरह से प्रभाव पड़ेगा, इसको ध्यान में रखकर ही तैयार किया गया है। ग्रह लगातार गति करते रहते हैं और अपने गोचर काल में कभी एक राशि तो कभी दूसरी राशि में भ्रमण करते हैं। उनका ये राशि परिवर्तन हमारे जीवन में महत्वपूर्ण बदलाव लाने वाला साबित हो सकता है। वर्ष 2024 भी इससे अछूता नहीं रहेगा और इस वर्ष ग्रहों का गोचर आपकी राशि पर क्या प्रभाव डालेगा और उससे आपके जीवन के किन क्षेत्रों में कैसे बदलाव होंगे, ये सब कुछ आपको इस राशिफल में जानने को मिलेगा। मीन राशिफल 2024। यदि आपका जन्म मीन राशि के अंतर्गत हुआ है तो यह मीन राशिफल 2024 आपकी अनेक प्रकार से सहायता कर सकता है। आपके निजी जीवन में क्या होगा, प्रेम संबंधों में किस प्रकार के बदलाव आने वाले हैं, वर्ष 2024 में आपके प्रियतम से आपका रिश्ता कैसा चलेगा, क्या आपके बीच टकराव होगा या प्यार के योग बनेंगे, आपके पारिवारिक जीवन में खुशहाली रहेगी या समस्याएं बढ़ सकती हैं, आपका करियर कैसा रहेगा, क्या नौकरी में कोई बदलाव संभव होगा या फिर नौकरी में पदोन्नति मिल पाएगी, व्यापार में उन्नति होगी अथवा अवनति, कौन सा समय आपके लिए अनुकूल होगा, कौन सा प्रतिकूल, धन लाभ और हानि की स्थितियां कैसी रहेंगी, आप वित्तीय तौर पर इस वर्ष किस स्थिति में रहने वाले हैं, इससे जुड़े सभी प्रश्नों का उत्तर आपको हमारे इस मीन राशिफल 2024 में जानने को मिलेगा। आपके लिए संपत्ति अथवा वाहन खरीदने के लिए यह वर्ष उपयुक्त है अथवा नहीं, यदि हाँ तो कब और कौन सा समय आपके लिए अधिक उपयुक्त होगा और कौन सा समय कमजोर होगा, आपकी शिक्षा दीक्षा कैसी रहेगी, पढ़ाई में आपका प्रदर्शन कैसा होगा, प्रतियोगिता परीक्षा और उच्च शिक्षा में आप कैसा प्रदर्शन करेंगे, आपको संतान से संबंधित कैसे समाचार मिलेंगे, संतान के बारे में पूरी जानकारी और आपके स्वास्थ्य से संबंधित महत्वपूर्ण बातें आपको हमारे इस वार्षिक मीन राशिफल 2024 के माध्यम से पता चल सकती हैं। ये वार्षिक राशिफल 2024 वैदिक ज्योतिष पर आधारित है और एस्ट्रोसेज द्वारा निर्मित ये राशिफल वर्ष 2024 में ग्रहों की स्थितियों को आपके जीवन में किस प्रकार से प्रभाव डालने का मौका मिलेगा, इसे ध्यान में रखते हुए और उसके अनुसार आपके जीवन में आने वाले सकारात्मक और नकारात्मक प्रभावों का पूर्वानुमान लगाने के लिए तैयार किया गया है।
यह मीन राशिफल 2024 एस्ट्रोसेज के विशेषज्ञ ज्योतिषी द्वारा वर्ष 2024 के दौरान विभिन्न ग्रहों के गोचर और ग्रहों की चाल के अनुसार आपकी राशि मीन पर पड़ने वाले प्रभाव को ध्यान में रखते हुए ही तैयार किया गया है। ये वार्षिक राशिफल आपकी चंद्र राशि यानी कि जन्म राशि पर ही आधारित है। आइए अब जानते हैं कि कैसा रहेगा मीन राशि का वार्षिक भविष्यफल 2024। मीन राशिफल 2024 के अनुसार मीन राशि के जातकों के लिए राशि स्वामी देव गुरु बृहस्पति वर्ष की शुरुआत से आपके द्वितीय भाव में रहेंगे और आपके कुटुंब की रक्षा करेंगे तथा आपकी वाणी में मिठास रखेंगे। धन संचय करने में आपकी मदद करेंगे। आपके ससुराल से आपके संबंधों को सुधारेंगे। आपके करियर पर भी इनका प्रभाव अनुकूल रहेगा। एक मई को देव गुरु बृहस्पति आपके तीसरे भाव में गोचर करते हुए आपके सप्तम भाव, नवम भाव और एकादश भाव को देखेंगे, जिससे व्यापार में वृद्धि होगी, वैवाहिक संबंधों में सुधार होगा, भाग्य प्रबल होगा तथा धर्म कर्म में मन लगेगा और आपकी आमदनी में भी बढ़ोतरी होगी। मीन राशिफल के अनुसार शनि महाराज जो कि आपके लिए एकादश और द्वादश भाव के स्वामी हैं, वह पूरे वर्ष आपके द्वादश भाव में बने रहेंगे, जिससे आपका कोई ना कोई खर्च लगा रहेगा। यह आपको विदेश यात्रा करने में मदद देंगे और आपके विदेश जाने के योग बनाएंगे। विरोधियों पर आपकी पकड़ को मजबूत बनाएंगे और प्रतियोगिताओं में सफल बनाएंगे। मीन वार्षिक राशिफल के अनुसार राहु का गोचर आपके प्रथम भाव और केतु का गोचर आपके सप्तम भाव में होने से ये पूरे वर्ष यहीं पर स्थित रहेंगे। इससे आपसी संबंधों में समस्या आ सकती है। आपको अपने मित्रों की कही हुई सही बातें भी बुरी लग सकती हैं, इनका ध्यान रखें। लेकिन मीन राशिफल के अनुसार आप कुछ बड़े निर्णय लेकर सबको आश्चर्यचकित कर देंगे। आइए अब विस्तार से जानते हैं मीन राशि वालों के लिए कैसा रहेगा वर्ष 2024। मीन प्रेम राशिफल 2024 के अनुसार वर्ष की शुरुआत आपके लिए अनुकूल रहने वाली है, लेकिन मंगल महाराज की दृष्टि आपके पंचम भाव पर होने के कारण बीच-बीच में तनाव और रस्साकशी की स्थिति बनेगी। फिर भी शुक्र और बुध के वर्ष की शुरुआत में आपके नवम भाव में होने से आपको खुशियों की प्राप्ति होगी और आप अपने प्रियतम के साथ रोमांटिक यात्रा पर भी जा सकते हैं। फरवरी से मार्च के बीच का समय कमजोर रहेगा, क्योंकि इस दौरान मंगल और सूर्य आपको एकादश भाव में आकर पंचम भाव पर दृष्टि डालकर प्रभावित करेंगे, जिससे आपके रिश्ते में तनातनी बढ़ेगी। धैर्य के साथ इस समय में आचरण करना होगा, नहीं तो मीन राशिफल 2024 के अनुसार आपके बीच कहासुनी हो सकती है और रिश्ते में टकराव की स्थिति बनेगी। वाद विवाद को बढ़ने देना आपके रिश्ते के लिए नुकसानदायक हो सकता है। मीन प्रेम राशिफल 2024 के अनुसार अक्टूबर से दिसंबर के बीच मंगल के पंचम भाव में होने से व्यर्थ के विवाद हो सकते हैं।
आपके प्रियतम को स्वास्थ्य समस्याएं हो सकती हैं। उनको स्वास्थ्य संबंधित कष्ट परेशान कर सकते हैं, इसलिए इस दौरान किसी भी तरह का बड़ा निर्णय लेने से बचें और अपने रिश्ते को संभालने का प्रयास करें। वर्ष के बीच में कुछ ऐसे समय भी आएंगे जब आपका रिश्ता अच्छा रहेगा और आपको एक दूसरे के निकट आने का मौका मिलेगा। मीन राशिफल 2024 के अनुसार जुलाई और अगस्त के महीने सबसे अच्छे महीने रहेंगे। इस दौरान आप एक दूसरे के साथ भरपूर समय बिताएंगे और अपने रिश्ते को परिपक्व बनाने में सफल रहेंगे। मीन करियर राशिफल 2024। करियर के दृष्टिकोण से देखें तो मीन राशिफल 2024 के अनुसार वर्ष की शुरुआत आपके लिए बहुत बढ़िया रहेगी। मंगल और सूर्य जैसे प्रतापी ग्रह आपके दशम भाव में वर्ष की शुरुआत में रहेंगे। इससे आपको अपने करियर में अद्भुत सफलता मिलेगी। आप अपने काम को बहुत ही दृढ़ता के साथ करेंगे और अपने उद्देश्यों के प्रति कर्तव्यनिष्ठ होकर अपनी पूरी ईमानदारी से अपना काम करेंगे। वर्ष की शुरुआत में ही जनवरी से लेकर मार्च के बीच आपको कोई बड़ा पद प्राप्त हो सकता है और आपको कार्यों में सफलता मिलने के योग बनेंगे। नौकरी में आपका बोलबाला रहेगा और आपके वरिष्ठ अधिकारी भी आपसे संतुष्ट नजर आएंगे। मीन राशिफल 2024 के अनुसार देव गुरु बृहस्पति वर्ष की शुरुआत से आपके दूसरे भाव में रहकर आपके दशम भाव पर पूर्ण दृष्टि डालेंगे और छठे भाव को भी देखेंगे। इससे नौकरी में आपकी स्थिति अच्छी रहेगी। आपके लिए मार्च से अप्रैल के बीच का समय बहुत महत्वपूर्ण रहेगा क्योंकि इस दौरान आपको काम के सिलसिले में विदेश जाने का मौका मिल सकता है। ऐसा ही एक मौका अगस्त से सितंबर के बीच भी आएगा। मीन राशिफल 2024 के अनुसार अक्टूबर से दिसंबर के बीच एक बात का ध्यान रखें कि अपनी नौकरी में किसी तरह की कहासुनी से बचने की कोशिश करें क्योंकि इस दौरान नौकरी पर संकट भी आ सकता है। यदि इस समय को निकाल लेंगे तो आने वाले समय में नौकरी के लिए बेहतर स्थितियों का निर्माण होगा। मीन शिक्षा राशिफल 2024 के अनुसार वर्ष की शुरुआत विद्यार्थियों के लिए अच्छी रहने वाली है। वर्ष की शुरुआत में ग्रहों की स्थिति के चलते आप शिक्षा को बड़े ही मन से करेंगे और अपनी चुनौतियों को दूर करने पर ध्यान देंगे। मंगल की दृष्टि वर्ष की शुरुआत में आपके पंचम भाव पर होने से बीच बीच में आपको व्यवधानों का सामना भी करना पड़ेगा क्योंकि आपका मन एक दिशा में नहीं लगेगा। फिर भी आप अपनी पढ़ाई से विमुख नहीं होंगे और उस पर ध्यान केंद्रित करते हुए आप अपनी पढ़ाई को विधिवत जारी रखेंगे। मैनेजमेंट और कला क्षेत्र के विद्यार्थियों के लिए इस वर्ष विशेष लाभ और सफलता प्राप्ति के योग बनने वाले हैं, इसलिए आप अपनी पढ़ाई पर पूरा ध्यान दें। मीन राशिफल 2024 के अनुसार अक्टूबर में जब मंगल पंचम भाव में आएंगे तो वह समय कुछ कमजोर रहेगा क्योंकि यह अपनी नीच राशि कर्क में स्थित होंगे, इसलिए इस दौरान आपको कितनी भी चुनौतियों का सामना क्यों ना करना पड़े, लेकिन अपनी पढ़ाई से विमुख न हो और मेहनत करते रहें।
मीन राशिफल 2024 के अनुसार प्रतियोगिता परीक्षा की तैयारी कर रहे विद्यार्थियों को नववर्ष की शुरुआत में शनि देव की दृष्टि द्वादश भाव से छठे भाव पर होने के कारण और देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि दूसरे भाव से छठे भाव पर रहने के कारण प्रतियोगिता परीक्षा में बहुत ही अच्छे अंकों के साथ सफल होने का मौका मिल सकता है। आपने पूर्व में जो भी पढ़ाई की है और प्रतियोगिता परीक्षा की तैयारी की है वो व्यर्थ नहीं जाएगी और आपका किसी अच्छी जगह पर चयन हो सकता है। उच्च शिक्षा ग्रहण कर रहे विद्यार्थियों के लिए वर्ष की शुरुआत उत्तम रहेगी। वर्ष का मध्य कुछ कमजोर रहेगा, लेकिन वर्ष के अंतिम दिनों में आपको अच्छी सफलता प्राप्त होगी। मीन राशिफल 2024 के अनुसार यदि आप पढ़ाई के लिए विदेश जाना चाहते हैं तो उसके लिए प्रथम और द्वितीय तिमाही अधिक अनुकूल कही जा सकती है। मीन वित्त राशिफल 2024 के अनुसार वित्तीय तौर पर यह वर्ष उतार चढ़ाव से भरा रहने वाला है, जहां शनिदेव पूरे वर्ष आपके द्वादश भाव में बने रहकर आपके खर्चों में बढ़ोतरी करते रहेंगे और कोई ना कोई पक्का खर्चा पूरे वर्ष बना रहने वाला है, इसलिए आपको अपने वित्तीय स्थितियों को सुधारने पर ध्यान देना होगा। वित्त का सही प्रबंधन सही समय पर और सही तरीके से करने से आपको इन समस्याओं को दूर करने में मदद मिलेगी। देव गुरु बृहस्पति दूसरे भाव में रहकर बहुत हद तक आपकी मदद करेंगे, लेकिन फिर भी आपको वर्ष के मध्य में कुछ चुनौतियों का सामना करना पड़ सकता है और आप बड़ी वित्तीय अस्थिरता का शिकार हो सकते हैं। मीन राशिफल 2024 के अनुसार, लेकिन अगस्त के बाद से एक बार पुनः आपके वित्त की अच्छी स्थिति होने के कारण आप उस पर ध्यान देंगे और कुछ नई योजनाओं को अमल में लाते हुए वित्तीय तौर पर सुदृढ़ होने में सफल हो सकते हैं। मीन पारिवारिक राशिफल 2024 के अनुसार वर्ष की शुरुआत आपके लिए कुछ चुनौतीपूर्ण रहने वाली है। एक तरफ तो देव गुरु बृहस्पति आपके दूसरे भाव में रहकर पारिवारिक समस्याओं को दूर करने में मदद करेंगे और कुटुंब के लोगों से आपका सामंजस्य बेहतर बनेगा। आप अपनी प्रभावशाली और अच्छी वाणी से लोगों का दिल जीतने में कामयाब रहेंगे और उससे आपके रिश्ते प्रगाढ़ होंगे। लेकिन दूसरी तरफ शनि देव की दृष्टि भी आपके दूसरे भाव पर रहेगी, जो आपसे कई बार ऐसी बातें बुलवा देगी जो लोगों को बुरी लग जाए और इससे आपके रिश्ते प्रभावित होंगे। वर्ष की शुरुआत में मंगल और सूर्य भी चतुर्थ भाव पर पूर्ण दृष्टि डालेंगे और मंगल की दृष्टि वर्ष की शुरुआत में आपकी राशि पर, जहां राहु पहले से विराजमान हैं और फरवरी मार्च के दौरान आपके द्वितीय भाव पर रहेगी, इसलिए आपके व्यवहार में उग्रता और चिड़चिड़ापन भी हो सकता है। मीन राशिफल 2024 के अनुसार आपको अपने पारिवारिक जीवन को मधुर बनाने के लिए बहुत ज्यादा प्रयास करने होंगे, नहीं तो इस वर्ष अपनों से मनमुटाव हो सकता है।
माता जी को स्वास्थ्य समस्याएँ परेशान कर सकती हैं, लेकिन वर्ष के मध्य से यानी कि जून के बाद से स्थिति ठीक होने लगेगी और उनकी स्वास्थ्य समस्या में भी कमी आएगी। भाई बहनों से आपके संबंध सकारात्मक रहेंगे और वह यथासंभव आपकी मदद करते रहेंगे। आपको भी समय समय पर उनके बारे में विचार करना होगा और वर्ष के अंतिम महीनों में अत्यधिक व्यस्तता के बावजूद आपको अपने परिवार और उनकी जरूरतों का भी ध्यान रखना होगा। इसी से आप अपने अच्छे पारिवारिक जीवन का लुत्फ उठा पाएंगे। मीन संपत्ति और वाहन राशिफल 2024 के अनुसार वर्ष की शुरुआत किसी भी प्रकार की अचल संपत्ति खरीदने के लिए उपयुक्त रहेगी। संपत्ति कारक ग्रह मंगल और सूर्य की दृष्टि आपके चतुर्थ भाव पर होने से आप कोई बड़ी संपत्ति खरीदने में कामयाब हो सकते हैं। ये संपत्ति आपको आर्थिक लाभ भी प्रदान करेगी। वैसे जनवरी, मार्च, जून से जुलाई, अक्टूबर और नवंबर के महीने संपत्ति के क्रय विक्रय से आपको अच्छा लाभ दिला सकते हैं। यदि आप कोई वाहन खरीदना चाहें तो इसके लिए जनवरी, अप्रैल और जून तथा नवंबर के महीने उपयुक्त रहेंगे। मीन धन और लाभ राशिफल 2024 भविष्यवाणी कर रहा है कि मीन राशि के जातकों को वर्ष की शुरुआत में आर्थिक तौर पर सुदृढ़ होने का अवसर तो मिलेगा, लेकिन शनि महाराज पूरे वर्ष आपके द्वादश भाव में रहकर वर्ष पर्यंत खर्चे का एक योग बनाए रखेंगे जो चाहे या अनचाहे आपको करना ही होगा। शनि की यह स्थिति आपके ऊपर खर्च का जोर बनाए रखेगी। हालांकि बृहस्पति महाराज एक मई तक आपके दूसरे भाव में रहकर आपके बैंक बैलेंस में वृद्धि कराएंगे और धन को संचित करने और धन की बचत करने में आपकी मदद करेंगे। मीन राशिफल 2024 के अनुसार फरवरी से मार्च के बीच मंगल महाराज उच्च राशिगत होकर आपके एकादश भाव में रहेंगे और वहां से आपके द्वितीय भाव और देव गुरु बृहस्पति को भी देखेंगे। ये समय आर्थिक रूप से उन्नति दायक रहेगा। इस दौरान आप जिस योजना को भी शुरू करेंगे उसमें आपको सफलता मिलेगी और उससे आपको प्रबल धन लाभ होने के योग बनेंगे। सूर्य भी फरवरी के महीने में इसी राशि में आने से आपको सरकारी क्षेत्र से भी लाभ प्राप्त होगा। देवगुरु बृहस्पति एक मई से आपके तीसरे भाव में आकर आपके सप्तम, नवम और एकादश भाव को देखेंगे तथा मंगल का गोचर मेष राशि में आपके द्वितीय भाव में जून से जुलाई के बीच होगा। ये समय अवधि आपको आर्थिक तौर पर अच्छी स्थिति प्रदान करेगी और आप आर्थिक तौर पर लाभदायक स्थिति में आ जाएंगे। अक्टूबर के अंत से दिसंबर के बीच किसी भी तरह का बड़ा निवेश करने से आपको बचना चाहिए। इस दौरान नुकसान हो सकता है। मीन स्वास्थ्य राशिफल 2024। स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से वर्ष की शुरुआत उतार चढ़ाव से भरी रहने वाली है। आपकी राशि में पूरे वर्ष राहु की उपस्थिति और सप्तम भाव में केतु का विराजमान होना आपके स्वास्थ्य के लिए अनुकूल नहीं रहेगा, इसलिए आपको किसी भी तरह की शारीरिक समस्या से बचने के लिए विभिन्न प्रकार के बचावों पर ध्यान देना होगा।
शनि महाराज भी द्वादश भाव में बने रहेंगे, जो आपको आंखों में समस्या, पैरों में दर्द, एड़ी में दर्द, चोट, मोच जैसी समस्या दे सकते हैं। नेत्र पीड़ा और आंखों से पानी बहना जैसी समस्याएं भी आपको परेशान कर सकती हैं। अप्रैल से मई के बीच विशेष रूप से अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखें। इस दौरान स्वास्थ्य बिगड़ने से आपको ज्यादा परेशानियां उठानी पड़ सकती हैं। मीन राशिफल 2024 के अनुसार इस वर्ष आपको अपनी दिनचर्या को सही और संतुलित तरीके से आगे बढ़ाना होगा, क्योंकि राहु की आपकी राशि में उपस्थिति आपको कुछ हद तक अपने स्वास्थ्य के प्रति लापरवाह बनाएगी और इससे आपका स्वास्थ्य बिगड़ सकता है। यदि आप सुरक्षित रहना चाहते हैं और तंदुरुस्त बने रहना चाहते हैं तो अच्छी आदतों को अपनी दिनचर्या में शामिल करें। अच्छा और सुपाच्य भोजन करें और ध्यान, योग और शारीरिक अभ्यास करते रहें। इसी से आपको स्वास्थ्य लाभ होगा। 2024 में मीन राशि के लिए भाग्यशाली अंक। मीन राशि के स्वामी ग्रह श्री बृहस्पति देव जी हैं और मीन राशि के जातकों का भाग्यशाली अंक तीन और सात माना गया है। ज्योतिष के अनुसार मीन राशिफल 2024 ये बताता है कि वर्ष 2024 का कुल योग आठ होगा। ये साल मीन राशि के जातकों के लिए मध्यम रूप से फलदायी रहेगा। आर्थिक तौर पर यह वर्ष धन लाभ के साथ साथ खर्च के योग भी बनाएगा। शारीरिक तौर पर आपको थोड़ा ध्यान देना होगा, लेकिन प्रेम संबंधों में यह वर्ष अच्छा साबित हो सकता है। निजी जीवन में उतार चढ़ाव की स्थितियां बनी रहेंगी। व्यापार और करियर के क्षेत्र में आपको प्रयास करने से सफलता प्राप्त होगी। मीन राशिफल 2024 ज्योतिषीय उपाय। आपको बुधवार के दिन सायंकाल में किसी मंदिर में काले तिलों का दान करना चाहिए। उत्तम गुणवत्ता वाला पुखराज रत्न सोने की मुद्रिका में तर्जनी उंगली में बृहस्पतिवार के दिन धारण करना सर्वाधिक शुभ रहेगा। आपको देव गुरु बृहस्पति के बीज मंत्र का जाप करना चाहिए। प्रत्येक शनिवार को सायंकाल के समय पीपल के पेड़ के नीचे सरसों के तेल का दीपक जलाना चाहिए।